Welcome friends हमारे YouTube channel three X medical classes में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स आज हम सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि ये आपका GK and GS GK and GS से रिलेटेड क्वेश्चन है, जनरल नॉलेज की और जनरल साइंस। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Who among the following did Mahatma Gandhi consider as his political guru? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु कौन थे? तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु कौन थे। बहुत ही देखिए सिंपल क्वेश्चन है और पूछे भी बहुत जाते हैं ये क्वेश्चन। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, जिसे जी के गोखले कभी कभी लिख दिया जाता है, जी के गोखले लिख दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे गोपाल कृष्ण गोखले हो जाएगा। तो ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। तो चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं कि महात्मा गांधी के जो राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु जो थे, पॉलिटिकल गुरु थे, ये गोपाल कृष्ण गोखले थे। और गोपाल कृष्ण गोखले मोहम्मद अली जिन्ना से भी राजनीतिक गुरु थे। गोपाल कृष्ण जो गोखले हैं वो मोहम्मद अली जिन्ना जो थे उनके भी राजनीतिक गुरु थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल राशि कौन सी है? बताएं जल संधि कौन सी है? भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? Which body of water separates India and Sri Lanka? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल संधि कौन सी है? Which body of water separates India and Sri Lanka? तो देखिए पाक जल संधि, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, पाक जल संधि। एक्सप्लेन देख लें। भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जल राशि या जल संधि पाक जल संधि है। यह 10 डिग्री चैनल छोटा अंडमान और निकोबार को अलग करती है। जो 10 डिग्री चैनल है ये छोटे अंडमान और निकोबार को अलग करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। वास्को डी गामा किस वर्ष कालीकट उतरा था? जो वास्को डी गामा था वो किस वर्ष कालीकट पहुंचा था या कालीकट आया था? तो in which year did Vasco da Gama land in Calicut? Calicut देखिए कहाँ पे है, तो ये केरल पे है, ठीक है, कालीकट केरल पे है। जो वास्को वास्को डी गामा है ये केरल पे आया था चौदह सौ अट्ठानवे में, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा कि वास्को डिगामा कहा जा रहा है किस वर्ष किस वर्ष में कालीकट में उतरा था, तो ये चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट में उतरा था। अब ये कालीकट आपका कहाँ है, तो केरल में। अब यहाँ पे आप देख लें एक्सप्लेन कि वास्को डिगामा चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट के तट पर उतरा था। वास्को डिगामा समुद्री मार्ग द्वारा भारत आने वाला तथा उत्तमासा अंत, अंतरी के पार पहुंचने वाला पहला यूरोपियन नाविक था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है? शोक के रूप में मनाती है। उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? बताएं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Which tribe in Uttar Pradesh observes Deepavali as a from as a form of mourning? बताएं यहाँ पे क्या होगा mourning. Which tribe in Uttar Pradesh observes Deepavali as a form of mourning? बताएं उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजाति है जो दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है? यहाँ पे जो थारू जनजाति है ये शोक पर्व के रूप में मनाती है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। थारू जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि उत्तर प्रदेश की थारू जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। थारू जनजाति मुख्य रूप से उत्तरांचल और नेपाल के दक्षिण भाग में हिमालय के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। जो थारू जनजाति है उत्तर उत्तर प्रदेश की थारू जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। थारू जनजाति मुख्य रूप से उत्तरांचल और नेपाल के दक्षिण भाग में हिमालय के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कौन सा साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है? कौन सा साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है? तो which literature is famous as Sangam literature? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए यहाँ पे तमिल साहित्य को ही संगम साहित्य कहा जाता है, ठीक है, प्रसिद्ध है ये। कह रहा है कौन सा संगम साहित्य, कौन सा साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है? तो ये तमिल साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि तमिल भाषा में लिखे गए प्राचीन साहित्य को संगम साहित्य कहा जाता है। सर्वप्रथम इन परिषदों का जो आयोजन है वो पांड्य राजाओं के राज राजकीय संरक्षण में किया गया था। संगम का महत्वपूर्ण कार्य होता था उन कवियों तथा लेखकों की रचनाओं का अवलोकन करना, उन कवियों तथा लेखकों की जो रचनाएं थी उनका अवलोकन करना और अपनी रचनाओं को प्रकाशित करना चाहते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। प्राचीन भारत के महान व्याकरणविद पतंजलि किसके समकालीन थे? तो whose contemporary whose contemporary was Patanjali the great grammarian of ancient India? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर।
यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, पुष्यमित्र शुंग। ठीक है, Pushyamitra Shunga option C right होगा यहाँ पे। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि प्राचीन भारत के महान जो व्याकरणविद थे पतंजलि शुंग वंश के संस्थापक थे। ठीक है, पुष्यमित्र शुंग के गुरु थे। पतंजलि ने महाभाष्य पुस्तक की रचना की थी। जो पतंजलि है, पतंजलि की जो पुस्तक है वो महाभाष्य पुस्तक है, ये पतंजलि के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? Weight of iron when it rust. जब जंग लगती है तब लोहे लोहे जब जो लोहे पर जंग लगती है तो लोहे के भार में क्या परिवर्तन होता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर? बढ़ता है, घटता है, कोई परिवर्तन नहीं होता या परिवर्तन होता है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, गेस करें। जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन होता है? तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, जब जंग लगेगी तो लोहे का भार क्या होता है, बढ़ता है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। लोहे को नम वायु अर्थात मॉइस्ट एयर में रखने पर भूरे रंग की परत जमा हो जाती है, जिस कारण से लोहे का जो भार होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता है। या भूरे रंग की परत ferric oxide F E F E two C O three sorry F E F E two O three होता है। फेरिक ऑक्साइड जो होता है वो F E two O three, ठीक है, ये आपका फेरिक ऑक्साइड है। लोहे पर फेरिक ऑक्साइड की परत चढ़ना ही लोहे पर जंग लगना कहलाता है। लोहे पर फेरिक ऑक्साइड की परत चढ़ना ही लोहे पर जंग लगना कहलाता है, जिसे F E F E two O three कहा जाता है, F E two O three कहा जाता है, इसे फेरिक ऑक्साइड कहा जाता है एफ ई टू ओ थ्री को। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? Who was the first president of constituent assembly? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। Who was the first president of president of the constituent assembly? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट होगा, सच्चिदानंद सिन्हा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा के जो पहले अध्यक्ष थे वो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, सच्चिदानंद सिन्हा थे। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, संविधान सभा की जो पहली बैठक है वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, जिसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। ये कैसे अध्यक्ष थे? अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रसाद को स्थायी सभापति निर्वाचित किया गया। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी सभापति नियुक्त किया गया, अर्थात निर्वाचित किया गया।
बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। जो बी आर अंबेडकर थे ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और जो रा-, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं ये संविधान सभा के स्थायी सभापति निर्वाचित हुए थे। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके स्क्रीन पर, पढ़े क्वेश्चन को। एक ग्रंथ जिसमें अंतःस्रावी और बहि-, बहिःस्रावी दोनों कार्य करते हैं। देखिए आपने पढ़ा होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कई बार आपने पढ़ा होगा ये ऐसे, ऐसे क्वेश्चन, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन है। A gland that has both endocrine and exocrine function, ठीक है, दोनों कार्य करते हैं, ठीक है, दोनों कार्य करते हैं। तो देखिए ये आपके अग्न्याशय ग्लैंड है, ठीक है, ये आपके पेनक्रियाज है, जो अग्न्याशय है इसमें दोनों कार्य होते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि अग्न्याशय ग्रंथि मानव शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि है। जो अग्न्याशय ग्रंथि है वो मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और यह बहिःस्रावी तथा अंतःस्रावी ग्रंथियों की तरह कार्य करती है। इसके अंतःस्रावी भाग से इंसुलिन तथा ग्लू ग्लूकेगॉन नामक हार्मोन्स तथा बहिःस्रावी भाग से क्षारीय अग्न्याशयी रस निकलता है जिसमें एंजाइम होते हैं। देखिए जो एक्सप्लेन है इनको अच्छे से पढ़ लिया करें, और अगर आपको पढ़ने का टाइम नहीं मिल पा रहा है तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में पढ़ लें। बट हम यही कहेंगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक बार आप वीडियो देख लें और दोबारा वीडियो ना देखें। अगर आप जितनी बार देखेंगे आप उतनी बार आपको ये कंप्लीट हो जाएगा। कोई भी क्वेश्चन है अगर आप कई बार उसे देखेंगे या पढ़ेंगे, दोहराएंगे तो वो आपको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाता है। तो हम इसी वजह से कहते हैं आप वीडियो देख लिया करें, चाहे आवाज़ म्यूट करके देखा करें, बट ज़रूर देखा करें। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को। निम्नलिखित केंद्र शासित क्षेत्रों में सर्वाधिक बड़ा आकार किसका है? Which of the following union territories has the largest size? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे पांडिचेरी, ऑप्शन डी राइट होगा आपका, पांडिचेरी। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं कि केंद्र शासित प्रदेशों के क्षेत्रफल का आरोही क्रम अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली, दादर नगर हवेली, पांडिचेरी, चंडीगढ़, दमन दीव और लक्षद्वीप हैं। ठीक है, अगर केंद्र शासित प्रदेशों के क्षेत्रफल के क्षेत्रफल के अनुसार जो आरोही क्रम में हम इन्हें इन्हें रखते हैं तो अंडमान पहले आएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आएगा, फिर दिल्ली है, फिर दादर नगर हवेली, पांडिचेरी, चंडीगढ़, दमन और दीव, लक्षद्वीप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कौन सा जीवित जीवित पक्षी विश्व का सबसे छोटा अंडा देता है? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है। कौन सा जीवित पक्षी है जो विश्व का सबसे छोटा अंडा देता है? देखिए पक्षी भी छोटा होगा तभी तो छोटा अंडा देगा, ठीक है। Which living birds lays the world's smallest egg? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. Which which living bird lays the world's smallest egg? तो बताएं यहाँ पे, देखिए हमिंग बर्ड, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा।
तो देखिए आप एक्सप्लेन देख लें, बी हमिंग बर्ड इंद्रधनुष के समान रंगीन पंखों वाली पक्षी है जो ट्रोथिली ट्रोथिलिडाए, ठीक है, परिवार का हिस्सा है। एक त्रोठी, ये आपका ट्रोथी, ठीक है, ट्रोथीलिडाए, ट्रोटिलीडाए, ठीक है, इसका परिवार का सदस्य है ये हिस्सा है एक। हमिंग बर्ड को विश्व का सबसे छोटा पक्षी तथा सबसे छोटा अंडा देने वाला पक्षी के रूप में जाना जाता है। यह चिली के वनों में पाई जाती है। ये कहाँ पे पाई जाती है? कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो हमिंग बर्ड है ये कहाँ पाई जाती है, ठीक है, कहाँ के जंगलों में पाई जाती है या कहाँ के वनों में पाई जाती है, तो ये चिली के जंगलों में पाई जाती है जो आपका हमिंग बर्ड पक्षी है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। निम्न में से किस ग्रह के सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह हैं? बताएं किस ग्रह के सबसे प्राकृतिक उपग्रह, सबसे ज्यादा प्राकृतिक उपग्रह किसके हैं? निम्न में से किस ग्रह के सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह हैं? Which of the following planets has the most natural satellites? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right answer. Which of the following planets has the most natural satellites? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, बृहस्पति। ऑप्शन ए राइट होगा, बृहस्पति। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं कि वर्तमान में बृहस्पति ग्रह के पास, वर्तमान में बृहस्पति ग्रह के पास सर्वाधिक, ठीक है, सड़सठ उपग्रह हैं। कितने? सिक्सटी सेवन, सड़सठ उपग्रह हैं। शनि के पास बासठ हैं, ठीक है, शनि के पास बासठ हैं और अरुण के पास सत्ताईस हैं। शनि के पास क्या है? बासठ, अरुण के पास सत्ताईस है और सर्वाधिक जो उपग्रह है वो बृहस्पति के पास है सड़सठ, सिक्सटी सेवन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन, थर्टीन नंबर। पीयूष ग्रंथि पाई जाती है, pituitary gland is found. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, जीव विज्ञान से। तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। पीयूष ग्रंथि पाई जाती है, पिट्यूटरी ग्लैंड इज फाउंड. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, मस्तिष्क के नीचे। ऑप्शन ए राइट होगा। जो पीयूष ग्रंथि ग्रंथि पाई जाती है वो मस्तिष्क के नीचे होती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के नीचे पाई जाती है या कपाल की स्फेनॉइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होती है। पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के नीचे पाई जाती है या कपाल की स्फेनॉइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होती है। इसको सेल टर्सिका, इसको सेल टर्सिका कहा जाता है। इसका जो भार है वो लगभग जीरो दशमलव सिक्सटी नाइन एम होता है, ठीक है। इसका जो भार है लगभग जीरो दशमलव सिक्सटी नाइन एम होता है। इसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है।
मनुष्य में यह मक्का के दाने के बराबर होते हैं। मनुष्य में यह मक्का के दाने के बराबर, स्त्रियों में कुछ बड़ी और गर्भाशय में काफ़ी बड़ी होती है। और जो गर, जब गर्भावस्था होती है तो ये काफ़ी बड़ी हो जाती है। मतलब जो पुरुष होते हैं, मनुष्य होते हैं, ठीक है, मनुष्य की अगर बात की है तो सभी आ जाएंगे, ठीक है, ह्यूमैनिटी में। बट यहाँ पे पुरुषों की अगर बात की जा रही थी, पुरुषों में क्या होता है कि ये मक्के के दाने के समान होती है। ये ये मान के चलिए एक मटर के दाने के समान होती है, ठीक है। और अगर स्त्रियों की बात की जाए यहाँ पे तो उनमें क्या होती है, थोड़ी सी बड़ी होती है। और अगर जो महिला है वो गर्भवती है तो ये काफ़ी बड़ी हो जाती है। या अग्रपाली, पश्चपाली तथा मध्यपाली में विभाजित हो जाती है, ठीक है, तीन भागों में विभाजित हो जाती है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से। हेपेटाइटिस बी जो यकृत को प्रभावित करता है वास्तव में वह एक है। देखिए hepatitis B which affect the liver is actually a, आप बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए जो आपका हेपेटाइटिस बी है ये एक वायरस से हो, होने वाली होने वाला रोग है, ठीक है, वायरस। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि हेपेटाइटिस बी जो यकृत को प्रभावित करता है, ये किसको प्रभावित करता है, ये यकृत को प्रभावित करने का काम करता है हेपेटाइटिस बी। वायरस जनित रोग होता है ये। हेपेटाइटिस यकृत का रोग है जो हेपेटाइ हेपेटाइटिस नामक वायरस के संक्रमण से फैलता है। हेपेटाइटिस के विषाणु छह प्रकार के होते हैं, ठीक है। जो हेपेटाइटिस के जो विषाणु होते हैं, जो वायरस होते हैं, वो छह प्रकार के होते हैं। अब देख लें कौन कौन से होते हैं। ए होता है, बी होता है, सी होता है, डी होता है, ई होता है और जी होता है, ठीक है। मनुष्य इन सभी किस्म के विषाणुओं का वाहक होता है। जो मनुष्य है वो इन सभी के इन सभी का किस्म के विषाणुओं का क्या होता है, वायरसों का वाहक होता है। ए और ई किस्म के जो विषाणु पानी में पैदा होते हैं, जो ए और हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई, ये मतलब इस टाइप के जो वायरस होते हैं ये पानी में पैदा होते हैं और ये विषाणु थूक, खखार आदि के जरिए फैल जाते हैं। जबकि अन्य जो विषाणु होते हैं, वायरस होते हैं, ये ब्लड के जरिए संक्रमित होते हैं, ठीक है, ब्लड के जरिए संक्रमित होते हैं। इनमें बी और सी, जो हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी किस्म के विषाणु क्या होते हैं, अधिक खतरनाक होते हैं। ये क्या होते हैं, अधिक खतरनाक होते हैं। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, स्क्रीन पर है, गेस करें। स्टीफन हॉकिंस है एक है। अब ये बताना है कि आपको स्टीफन हॉकिंस क्या है। स्टीफन हॉकिंस is a, बताएं क्या है, ये गिटार वादक हैं, पियानो वादक है, वैज्ञानिक है या अमेरिकी राजनेता है, ठीक है। तो स्टीफन हॉकिंस क्या है, वैज्ञानिक है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं एक्सप्लेन कि स्टीफन हॉकिंस ब्रिटेन के वैज्ञानिक थे। अगर क्वेश्चन आ जाए कि जो स्टीफन हॉकिंस है कहाँ के वैज्ञानिक थे, तो आप बता सकते हैं कि ब्रिटेन के वैज्ञानिक थे, ठीक है। तभी कहते हैं कि एक्सप्लेन अच्छे से पढ़ा करें, इससे कई क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। स्टीफन हॉकिंस जो थे ब्रिटेन के वैज्ञानिक थे। इनको ब्लैक होल और बिग बिग बैंग थ्योरी को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए अमेरिका के अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया था।
इनको ब्लैक होल और बिग बैंग थ्योरी को समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने निभाने के लिए अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपकी स्क्रीन पर, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद ये आंसर दें। ठीक है, किसी वस्तु का भार उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाए। गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। किसी वस्तु का जो भार होता है उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाए। आप कहाँ पर रखा जाए? The weight of an object is minimum when it is placed. तो देखिए पृथ्वी के केंद्र पर रखा जाए। ठीक है, जब आ, किसी वस्तु का जो भार यहाँ पर न्यूनतम होता है जब किसी वस्तु को पृथ्वी के केंद्र पर रख दिया जाए। तो यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। पृथ्वी तल से नीचे या ऊपर जाने पर गुरुत्व का जो मान होता है वो कम होता है तथा ऊपर तथा पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्व का मान शून्य हो जाता है। अतः पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार शून्य होगा। पृथ्वी तल पर गुरुत्व का मान विषुवत रेखा पर निम्नतम तथा ध्रुवों पर अधिकतम होता है। ठीक है, समझ में ना आए तो इसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं, और अगर आपको प्रॉब्लम हो रही पढ़ने में तो आप स्क्रीनशॉट लें या आप दोबारा वीडियो देखें, रोक कर वीडियो देखें। ठीक है, किसी भी तरह देखें बट देखें जरूर। ठीक है, अच्छे से पढ़ें। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्रह आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। किस तत्व की परमाणु संख्या इकतीस है? किस तत्व की परमाणु संख्या इकतीस है? अब तो आप सभी परमाणु संख्या भी भूल गए होंगे क्योंकि आपने हाई स्कूल या फिर इंटर में पढ़ा होगा। ठीक है, क्योंकि उसके बाद तो कोई पढ़ता ही नहीं, खोल कर भी नहीं देखता है। परमाणु संख्याएं भूल गए होंगे, ठीक है, एटॉमिक नंबर भूल गए होंगे आप। तो atomic number of which element in thirty one is thirty one. तो बताएं जो इकतीस है ये किस तत्व की परमाणु संख्या है? तो देखिए गैलियम की परमाणु संख्या है। ठीक है, गैलियम की जो परमाणु संख्या है वो इकतीस है। ठीक है, आ, वैसे ज़रूरत तो नहीं पड़ती, बाई चांस पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, अगर नॉलेज बढ़ाना हो तो आप एक बार देख लें। ठीक है, परमाणु संख्या थर्टी तक तो आपको कम थर्टी क्या फिफ्टी तक तो कंप्लीट होनी ही चाहिए सभी को, आ, भूलता कोई नहीं है, बट अगर आप उसे एक बार देख लेंगे, ठीक है, फिफ्टी तक जो परमाणु क्रमांक हैं आपके, जो एटॉमिक नंबर हैं, अगर आप देख लें तो ज़्यादा बेहतर रहता है कि अब इसी तरह के अगर क्वेश्चन फंस गए तो प्रॉब्लम आपको क्रिएट हो जाएगी, एक क्वेश्चन छूट जाएगा तो बहुत तकलीफ होती है। ठीक है, तो मेरे कहने का मतलब है कोई क्वेश्चन छूटने ना पाए, इस वजह से थोड़ा बहुत अगर समय मिले तो आप एटॉमिक नंबर, परमाणु क्रमांक वगैरह देख लें, ताकि देखने से ही काफ़ी माइंड पे आ जाता है। ठीक है, ताकि अगर इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सके, एटॉमिक नंबर से रिलेटेड अगर क्वेश्चन पूछे हैं तो आप आसानी से आंसर दे सके। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? गैलियम होगा। ठीक है, जो इकतीस परमाणु संख्या जो होती है वो गैलियम की होती है। चलिए यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं। यहाँ पे गैलियम की, गैलियम तत्व की जो परमाणु संख्या है वो इकतीस है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे एटीन नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से।
मनुष्य में यूरिया किसमें बनता है? मनुष्य में यूरिया किसमें बनता है? What is urea produced in human? Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। मनुष्य में यूरिया किसमें बनता है? What is urea produced in human? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए राइट होगा, यकृत में बनता है, ठीक है। मनुष्य में जो यूरिया है वो यकृत में बनता है, ऑप्शन ए आपका राइट होगा। यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें, ठीक है। मनुष्य में यूरिया यकृत तथा लीवर में बनता है। अनावश्यक अमीनो अम्ल को यकृत यूरिया में बदलता है और यह क्रिया दो भागों में संपन्न होती है। कौन कौन से? डीएनिमेशन और यूरिया निर्माण। इसके अलावा यकृत कोशिकाओं में अमोनिया तथा सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, मिलकर आर्नी आर्निथीन चक्र द्वारा यूरिया का अवशोषण करते हैं। इस चक्र को क्रेब्स हेंसेलीट क्रेब्स हेंसेलीट चक्र भी कहा जाता है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग एंटीफ्रीज के रूप में किया जाता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, उसके बाद ही आंसर दें। Which of the following is used as antifreeze? Guess करें क्या होगा इसका right answer. Which of the following is used as antifreeze? देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, मिथाइल एल्कोहल, ठीक है, मिथाइल एल्कोहल ऑप्शन बी आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि मिथाइल एल्कोहल, ठीक है, सी एच थ्री और ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है ओ एच, ठीक है, मिथाइल एल्कोहल जो ओ एच होता है उस ओ एच को एल्कोहल कहा जाता है, ठीक है, ओ एच को एल्कोहल कहा जाता है। अब यहाँ पे मिथाइल इसे कैसे नाम दे दिया गया, तो अभी कभी आपने पढ़े होंगे, ठीक है, जो केमिस्ट्री पढ़ी होगी अच्छे से तो आपने पढ़े होंगे एथ मेथ प्रोप ब्यूट पेंट, ठीक है, इस तरह से आपने पढ़े होंगे, ठीक है। कार्बन को जब नाम दिया जाता है, ठीक है, C C one C two C three, तो जब इस तरह नाम दिया जाता है तो इसे सी जैसे सी वन हो गया, एथ हो गया, सी टू मेथ हो गया, सी थ्री, ठीक है, एथिल मेथिल। तो देखिए यहाँ पे हम ऑप्शन सी आप सॉरी ऑप्शन बी राइट होगा, मिथाइल एल्कोहल, ठीक है, मिथाइल एल्कोहल, ठीक है, ओ एच एल्कोहल को ही इंडिकेट करता है। यहाँ पे देखिए सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, अगर डबल बॉन्ड हो जाता है यहाँ पे तो ईन हो जाता है, मीथी, ठीक है, तो यहाँ पे मीथीन, ठीक है, यहाँ पे मिथाइल जो लिखा है यहाँ पे अगर ये सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पे मिथाइल एल्कोहल हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पीतल मिश्रण है, पीतल किसका मिश्रण है? बताएं यहाँ पे पीतल किसका मिश्रण है। तो देखिए ब्रास इज अ मिक्सचर, पीतल जो पीतल है वो तांबा और जस्ते का मिश्रण होता है, ठीक है, तांबा और जस्ते का मिश्रण होता है आपका पीतल। तो चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देखते हैं कि पीतल जस्ता और तांबा का मिश्रण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन शायद ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी नंबर वन, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो है वो लास्ट क्वेश्चन है। कौन सा धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है? कौन सा जो धातु है ये ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है, लेकिन गर्म पानी पर वाष्प से प्रतिक्रिया कर लेता है। Which metal does not react Which metal does not does not react with cold water but react with steam when heated. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। कौन सा धातु है जो ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है लेकिन गर्म गर्म करने पर वाष्प से प्रतिक्रिया कर लेता है? तो देखिए एल्युमिनियम होगा, ऑप्शन बी राइट होगा यहाँ पे, ऑप्शन बी आपका राइट है एल्युमिनियम। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि एल्युमिनियम धातु जो है वो ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है, लेकिन जब पानी को गर्म किया जाता है तो वाष्प से प्रतिक्रिया कर लेता है। तो फ्रेंड्स ये हमारे लास्ट क्वेश्चन था हमारा ट्वेंटी वन नंबर, ठीक है। अगर कहीं भी आपको प्रॉब्लम हो, अगर समझ में ना आए कोई भी क्वेश्चन, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, हमारा व्हाट्सअप ग्रुप नंबर है, आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप पर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है eight double zero nine zero three one six eight zero, ठीक है। इसमें देखिए डेली नाइन थर्टी या फिर नाइन फोर्टी पर डेली लाइव क्लासेस चलती हैं और वो भी बिल्कुल फ्री चलती हैं, ठीक है। आर के नर्सिंग एकेडमी पर नाइन थर्टी या फिर नाइन फोर्टी, ठीक है, इसी टाइम पर डेली नाइन पी एम पर, यहाँ पे नाइन थर्टी पी एम या फिर nine thirty nine forty P M पर डेली लाइव क्लासेस चलती हैं, वो बिल्कुल फ्री चलती हैं, कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाता है। तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर जुड़ने के लिए आप हमें हाई लिखें और अपना नाम ज़रूर बताएं और अपनी क्वालिफिकेशन बताएं, ठीक है, इतना ज़रूर बताएं, हम आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे और जैसे ही आ, क्लास स्टार्ट होती है हम आपको ग्रुप में लिंक दे देंगे, आप जाके डायरेक्ट लाइव हो सकते हैं और अपनी क्लास अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा जो group number WhatsApp group number है वो eight double zero nine zero three one six eight zero है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.